मेरे पास एक कमेंट आया है पावर सप्लाई को लेकर, जिसमें उन्होंने कई प्रयास किए हैं, लेकिन फिर भी जो है सेकेंडरी से सप्लाई आउट नहीं हो रही है। यानी बहुत सारे मॉड्यूल यूज किए हैं और उसके बाद भी जो है ये सप्लाई कंप्लीट नहीं हो रही है। वो एंड्रॉयड बोर्ड है। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि देखिए, हमारे पास तो वो इमेज नहीं है जिसने इस कमेंट को किया है, लेकिन इस पर एक एग्जांपल लेकर हम बताते हैं आपको कि जैसे हमने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाए थे पीएफसी पावर सप्लाई को लेकर, जहां पे ट्रांसफार्मर फॉल्ट हमने दिखाया था और एक जगह नहीं, वहां पे हमने जो है उस मदरबोर्ड में भी पावर सप्लाई का जो इशू आया था, उसमें हमने जो है ये CHOPAR ट्रांसफार्मर यानी एसएम ट्रांसफार्मर का ही फॉल्ट था इंटरनल। और दूसरा हमने जो एक आडियो एलजी का ऑडियो सेक्शन पे एक हमारे पास वो आया था बोर्ड, उसमें पीएफसी पावर सप्लाई थी, उसमें भी ये ट्रांसफार्मर फॉल्ट था। और इस समय हमने कई ऐसे प्रॉब्लम को फेस किया है जिसमें देखा है कि इस समय जो भी ये इंटरनल डिज़ाइन हो रहे हैं, इसके अंदर की क्वालिटी बहुत ही लो क्वालिटी कर दिया गया है। ठीक है, इसकी लाइफ ज़्यादा ना रख के ना रख के जो भी जैसे दो साल एक साल का जो भी इसका टाइम होता है, उसी के हिसाब से सारे डिज़ाइन हो रहे हैं। उसी के साथ साथ ऐसे कैपेसिटर भी यूज किए जा रहे हैं कि जो इसमें इसके इंटरनल आयल होते हैं वो भी एक टाइम के बाद वो जो है सूख जाते हैं और ये काम करना बंद कर देता है। ऊपर से आपको दिखेगा कि ये फूला नहीं रहेगा और अंदर से काम नहीं करेगा। तो जैसे जैसे बहुत सारे चेंजेज आ रहे हैं इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स में, ऐसे ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम भी फेस करने को मिल रहे हैं। तो आपको हम बता दें कि सबसे पहले ट्रांसफार्मर्स इसको क्लियर करने की ज़रूरत होती है। और कोई भी मॉड्यूल यूज करें तो उसमें देखिए बहुत ही अलर्ट रहने की ज़रूरत होती है कि जैसे यहाँ पे कुछ जो सप्लाई है जो कि आईसी पे जा रही है या अदर कहीं, तो इसे डिसकनेक्ट करके ही रिपेयर करें। ठीक है, अगर डिसकनेक्ट करने में प्रॉब्लम है तो आप इसका एक जो है बाहर से बाईपास सप्लाई पहले सेकेंडरी में यूज़ करें, उसे यूज़ करके देख लें इसकी पोजीशन क्या है। और दूसरी बात यह है कि ये सप्लाई रिपेयर करने से पहले इसे देखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कभी-कभी इसके इंटरनल शॉर्टिंग हो जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि जो भी इसके अंदर वायर लगे होते हैं वो एल्यूमिनियम बेस होते हैं। एल्यूमिनियम बेस का जो उसके ऊपर निकल होता है, यानी वायर के ऊपर जो निकल होता है, वो कभी-कभी जो है डैमेज हो जाता है या मॉइस्चर से पंचर जैसा हो जाता है, एक दूसरे से कनेक्ट हो जाता है। तो सेकेंडरी भी कभी-कभी प्राइमरी से जो है स्पार्क हो जाती है, ये चाहे अप साइड में या कोर के ऊपर साइड में कहीं भी जो है मॉइस्चर या किसी वजह से स्पार्क हो जा रही है, जो कि जो एसी इसमें होता है वही इसमें बाईपास हो जाता है, तो जिससे यहाँ पे लगने वाला कंपोनेंट भी फॉल्ट होने का डर होता है। और सबसे ज़्यादा सेंसिटिव इसमें आईसी होता है, जो कि बहुत ही जल्दी ये फॉल्ट हो जाता है, आपको मालूम भी नहीं पड़ेगा। अभी इस लेवल पे आपको वीडियो कहीं भी यूट्यूब पे नहीं देखने को मिलेगा कि जिसमें एस एम पी एस ख़राब दिखाया गया है, लेकिन हमने जो है उसमें क्लियर किया था कि एस एम पी एस भी फॉल्ट होता है। तो ऐसा नहीं कि मॉड्यूल लगाने से ही सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, इसलिए पूरी सप्लाई को बहुत ही बारीकी तरीके से जो है इसे नॉलेज होना चाहिए कोई भी, क्योंकि इस समय जो भी रिपेयर करेंगे वो काफ़ी सेंसिटिव डिवाइसेज होते हैं और कभी-कभी वो आपको एक प्रॉब्लम भी बहुत बड़ा क्रिएट कर देते हैं। तो इसलिए बहुत अलर्ट होके सारे सप्लाई को चेक करने की ज़रूरत होती है। उसका कुछ फंडामेंटल है जो कि हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, कैसे सेकेंडरी और प्राइमरी को अलग-अलग सिम्टम से चेक किया जा सकता है और कैसे कंफर्म किया जा सकता है कि हमारा सेकेंडरी का सही है कि नहीं, और कैसे एस एम पी एस को चेक करें कि एस एम पी एस सही है कि नहीं। तो ये सब सारी चीज़ें एक प्रिकॉशन के रूप में फर्स्ट टेस्टिंग जो होती है ये बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ज़रा सा आपकी जो एक भूल या चूक जो हो जाती है वो पूरे बोर्ड को डैमेज भी कर सकती है, या इससे लगने वाला जो भी आगे लोड है उसे भी ये डैमेज कर सकता है।